Bigg Boss 14 में इस बार कंटेस्टेंट के eviction को लेकर पहले ही बड़ा ट्विस्ट देखा गया। कंटेस्टेंट के eviction का सारा सीनियर्स हिना खान, सिद्धार्थ शुक्ला और गौहर खान के हाथों में था। उन्होंने Bigg Boss 14 के घर से eviction के लिए अपना फैसला सुनाते हुए पंजाबी सिंगर sara gurpal का नाम लिया। उनके इस डिसीजन के बाद काफ़ी बवाल मच गया था। फैंस ने सीनियर्स को बी साइड बताया। अब इस पर सारा का भी रिएक्शन आया है। sara gurpal ने वीडियो साझा करते हुए अनफेयर eviction पर बात की है। उन्होंने कही कि मेरे साथ जो हुआ वो सही नहीं था। अगर जनता मुझे निकालती तो मैं खुश होती। मेरी पर्सनालिटी ऐसी नहीं है, पर जनता को मेरी पर्सनालिटी अच्छी लग रही थी। मुझे लगा मेरे अंदर ही कोई कमी है, पर किसी एक इंसान की वजह से ये चीज़ होती है तो यह स्वीकार नहीं है। मैंने घर के टास्क से लेकर घर के काम तक सब कुछ किया और मैं इस पर बहुत गर्व करती हूँ, पर जो भी हुआ हिना और गौर भी इस फैसले के खिलाफ थे, वो भी ऐसा नहीं चाहते थे। सारा ने इस वीडियो के साथ एक नोट भी साझा किया है। ऑडियंस के प्यार के लिए आभार जताया। उन्होंने अपने इस नोट में भी लिखा, जिंदगी भी बहुत अनफेयर है और आपको इससे डील करना पड़ता है। आप सभी को फिर से सभी चीज़ों के लिए धन्यवाद। बता दें कि sara gurpal के eviction के बाद सोशल मीडिया पर फैंस ने सीनियर पर बी साइड होने का आरोप लगाया था। शो के eviction में फैंस ने शहजाद देओल और राहुल वैद्य के ज़्यादा कमज़ोर होने की बात कही थी।